हेलो class 12, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, मस्त हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। हाँ जी, तो भाई जैसे कि आप लोगों ने डिमांड किया था कि मैम हमें करनी है क्वेश्चन प्रैक्टिस, तो भाई आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस मैं करा रही हूँ। एनसीईआरटी के क्वेश्चन आप लोगों को मैं करा रही हूँ एंड आपका टाइम टेबल आपके सामने है। तो आपकी मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे होती है class 12, आपकी क्लास शाम को छः बजे डेली। एंड अब आ जाइए सीधा स्टार्ट करते क्वेश्चन से, बिल्कुल देर नहीं करेंगे। चलो तो बेटा कुछ क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी के मैंने इससे पहले भी करवाए थे, है ना। अब आज भी मैं आपको कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराती हूँ। तो जहां पर भी आप नोट डाउन कर रहे हैं प्लीज नोट डाउन करते चलें। सबसे पहला क्वेश्चन है, कायिक प्रवर्धन से आप क्या समझते हो, कोई दो उपयुक्त उदाहरण दो। बेटा कायिक प्रवर्धन की बात करिए, किसमें होता है? पौधों में होता है। देखो आप class 12 के स्टूडेंट हो, आप तो खुद से बना के भी लिख सकते हो इस पॉइंट को, मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत आएगी, है ना। तो कायिक प्रवर्धन की बात करें कि आप क्या समझते हो, फिर आपको कोई दो एग्जाम्पल देने हैं, तो आपको जो भी दो एग्जाम्पल पता हो आप लिख दो, ठीक है। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताऊंगी, अगर उसके अलावा भी आपको कोई लगता है कि मैम हम ये भी लिखते हैं तो आप बिल्कुल लिख के आओ जो आपको याद है। तो क्या है, अनेक पुष्पीय पादपों की स्थलीय प्रजातियों की संरचनाएं जैसे ऊपरी भूस्तारी, प्रकंद, अंतर्भूस्तारी, कंद एवं भूस्तारिका, ये सब मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं बेटा। जब मैंने कायिक प्रवर्धन पढ़ाया था ये एक एक करके डिटेल में मैंने तुम्हें बताया था, और जिस बच्चे ने प्लीज वो लेक्चर नहीं देखा है तो जाकर देखो, क्योंकि ये जो वर्ड है ना, ऊपरी भूस्तारी, प्रकंद, अंतर्भूस्तारी, कंद, भूस्तारिका, ये वर्ड तभी क्लियर होंगे जब आप उस लेक्चर को देखोगे, ठीक है। तो आदि में उनके बीज या बीजाणुओं को शामिल किए बिना पौधे या वनस्पति किसी भाग को ही प्रजनन करने की प्रक्रिया कायिक प्रवर्धन कहलाती है। सिंपल सा करते क्या है, कायिक प्रवर्धन की विधि में पौधे के किसी एक भाग को लिया जाता है और उससे एक नया पौधा उगाया जाता है। सिंपल, उसमें उसके जड़ वाले भाग को ले सकते हैं, तने वाले भाग को ले सकते हैं, पत्ती वाले भाग को ले सकते हैं। तो कायिक प्रवर्धन किसमें होता है? पादपों में होता है। अब बात है कि इसके आखिर एग्जाम्पल क्या है, ठीक है, क्या बात है ये आखिर इसके एग्जाम्पल है क्या? तो भाई एग्जाम्पल क्या है चलिए जानते हैं। तो बेटा यहाँ पे दो उदाहरण बोले हम, कोई दो उदाहरण ले लें। जैसे सबसे पहले हमने लिया है कि भाई आलू के कंद पर स्थित कली का, भाई आलू होता है, आलू के ऊपर छोटी सी आंख, आप देखते हो कहते आलू उग गया, वो जो छोटी सी आंख आ जाती है वहां पे, ठीक है, एक एग्जाम्पल वो लिया। नेक्स्ट आपका जो भाई ब्रायोफिलम होता है, उसके किनारों पर क्या होते हैं, कुछ कलिका निकलती हैं जिनसे नया पौधे बनता है। दो एग्जाम्पल ले लिए, आप और भी बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हो, मैंने आपको लिखवाए हुए हैं। तो अगर आपने लेक्चर वो मिस कर दिया तो प्लीज उसको देखें, तभी क्लियर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको चैप्टर में टॉपिक वाइज लाइन से आपको सारी चीजें पढ़ाई हुई हैं, है ना। जैसे जैसे आप सर्च करोगे आपको सब कुछ मिल जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, यहाँ पे बोल रहे हैं कि व्याख्या करें किसकी, किशोर चरण की, प्रजनक चरण की, जीर्णता चरण या जीर्णावस्था की। बेटा आपको एनसीईआरटी का एक एक क्वेश्चन ना ऐसे लिखवा रही हूँ कि आपको कहीं और जाने की जरूरत ही नहीं है। G-science पर यार तुम्हें टॉपिक वाइज यानी कि वीडियो मिलेंगी, प्लस साथ ही साथ तुम्हें यहाँ पर अपने एनसीईआरटी के क्वेश्चन तुम्हें मिल रहा है, और क्या लोगे यार। चलो सबसे पहले देखेंगे किशोर चरण को, का वाले को। तो सभी जीव अपने जीवन में वृद्धि की एक निश्चित अवस्था एवं परिपक्वता तक पहुंचने के बाद ही लैंगिक जनन कर सकते हैं। तो वृद्धि का यह काल किशोर चरण कहलाता है। भाई वो चरण जिस समय लड़के और लड़की भाई दोनों की बॉडी में क्या हो रहे हैं, काफी चेंजेस आ रहे हैं, तो वो जो चरण होता है वो क्या कहलाया जाता है बेटा, किशोर चरण। नेक्स्ट आ जाता है बेटा आपका प्रजनक चरण कौन सा होता है। तो वो अवधि यानी कि हम कह सकते हैं वो समय जिसके दौरान एक जीव जो है वो लैंगिक रूप से क्या होता है, परिपक्व होता है, यानी कि विकसित होता है। ऐसे यानी कि भाई वो क्या कर सकता है, युग्मक उत्पन्न कर सकता है और एक नए जीव को जन्म दे सकता है, यानी कि जिस समय वो जन्म दे सकता है, ठीक है, यानी कि युग्मकों का निर्माण शुरू हो चुका है, अब वो युग्मक उत्पन्न कर सकता है और एक नए जीव को जन्म दे सकता है, यानी कि प्रजनक चरण। नाम में ही क्लियर हो रहा, हो रहा है बेटा कि कहीं ना कहीं प्रजनन से ही संबंधित है। ओके है, चलो नेक्स्ट ग आ जाता है क्या कि भाई जीर्णता चरण या फिर जीर्णावस्था। तो यह प्रजनक चरण के अंत से मृत्यु तक की अवधि होती है। इस अवधि में क्या होता है बेटा, जंतुओं में सहवर्ती परिवर्तन, उपपचयों का मंद गति से होना, प्रोटीन का टूटना आदि जैसे लक्षण दिखाई दे, जबकि पौधों की पत्तियां पीली होकर गिर जाती है। एक तरीके से मान लो बूढ़ा वृद्धावस्था वाली चीज, ठीक है। चलो नेक्स्ट है बेटा, अपनी जटिलता के बावजूद बड़े जीवों में लैंगिक प्रजनन को पाया है क्यों, बताओ क्यों? ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कराया था। हाँ जी बेटा, अपनी जटिलता के बावजूद बड़े जीवों ने लैंगिक प्रजनन को पाया है, क्यों पाया है? चलिए, तो अपनी जटिलता के बावजूद बड़े जीवों ने लैंगिक प्रजनन को पाया है क्योंकि यह युग्मकों में अलग-अलग आनुवांशिक के सम्मिश्रण के माध्यम से आनुवांशिक विविधताएं लाता है तथा संतति में आनुवांशिक किसको, संरचना को बेहतर बनाता है। ये कारक प्रजातियों के अस्तित्व के लाभ को दे सकते हैं और विकास में योगदान देते हैं। सिंपल बेटा, लैंगिक जनन क्या है? दो जीव हैं, उसमें दो जीव जनन की क्रिया में भाग ले रहे हैं, यानी कि वहां पे लैंगिक जनन हो रहा है जिसमें दो युग्मक मिलते हैं और जो जन्म ले रहा है उसमें दोनों के गुण आते हैं। सिंपल सी बात है भाई, जैव विकास में सहायता मिलेगी। ठीक है, आगे आ जाओ।
नेक्स्ट है, क्या बोल रहे हैं कि व्याख्या करके बताएं कि अर्धसूत्री विभाजन तथा युग्मक जनन सदैव अंतर संबंधित होते हैं। कि चलिए देखते हैं क्या है भाई। तो अगुणित युग्मक, सबसे पहले अर्धसूत्री विभाजन तथा युग्मक जनन की बात करिए। युग्मक जनन क्या होता है बेटा? गेमेटोजेनेसिस, युग्मक का बनना। तो अगुणित युग्मक हमेशा अर्धसूत्री विभाजन द्वारा उत्पन्न होते हैं। बेटा अर्धसूत्री विभाजन कहाँ पाया जाता है? जनन कोशाओं में। ठीक है, कहाँ पे? जनन कोशाओं में पाया जाता है। जनन कोशाओं में बेटा ये क्या करता है? तो अर्धसूत्री विभाजन कहाँ मिल रहा है? जनन कोशिकाओं में, जहां पे ये नर में नर युग्मक यानी कि शुक्राणु को बनाने में मदद करता है, जबकि मादा में मादा युग्मक अंडाणु को बनाने में। और जब तक नर और मादा युग्मक आपस में नहीं मिलते क्या रहते हैं? अगुणित। तो यही लाइन यहीं पे यही बोलिए कि अगुणित युग्मक हमेशा अर्धसूत्री विभाजन द्वारा उत्पन्न होते हैं तथा युग्मक जनन युग्मक निर्माण की प्रक्रिया है। ठीक है, युग्मक जनन द्वारा उत्पन्न युग्मक हमेशा अगुणित होते हैं। जब तक दोनों युग्मक आपस में नहीं मिलते तब तक अलग-अलग रहते हैं, वो अगुणित अवस्था में रहते हैं। ठीक, जबकि जीवों का शरीर द्विगुणित होता है, इसलिए यह आवश्यक है कि अर्धसूत्री अगुणित युग्मक के गठन के लिए हो सकता है जो विकसित हो रहे युग्मकों में किसमें बेटा क्रोमोसोम के आधे से अधिक संख्या को सुनिश्चित करता है। क्लियर? चलो नेक्स्ट, प्रत्येक पुष्पीय पादप के, हाँ जी भाई यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, पुष्पीय पादप के भाग को पहचाने और लिखें कि वह अगुणित है या द्विगुणित। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अच्छा, अंडाशय दिया हुआ है, परागकोश, अंडा यानी कि अंड, आपका पराग, नर युग्मक और युग्मनज। अच्छा चलो मैं आपसे पूछूं अगर क्या होगा तो मुझे क्या बोलोगे बताओ। चलो तो बेटा अंडाशय कैसा होता है आपका? हाँ जी, पुष्पीय की बात चल रही है बेटा, किसकी? पुष्पीय पादप के भाग की। ओके चलो, कैसा होता है? द्विगुणित। परागकोश भी द्विगुणित। अंड कैसा होता है? अगुणित। पराग भी अगुणित होता है। नर युग्मक अगुणित, जबकि युग्मनज द्विगुणित होता है। बस सिंपल से ये क्वेश्चन थे आपके सिंपल। अभी सारे क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुए हैं, अभी कुछ क्वेश्चन बचे हैं। जैसे कि आप सबको पता है, मैं आपको धीरे धीरे करके सारे क्वेश्चन करा रही हूँ। अभी हम जैसे आपके भाई टेंशन मत लेना, एग्जाम पास आएंगे, अलग से स्पेशल क्लासेस भी लूंगी, तो टेंशन की तो बात ही नहीं है यार। एंड आपका टाइम से सिलेबस कंप्लीट होगा, नोट्स भी पूरे आपके बन जाएंगे, तो टेंशन तो लेनी ही नहीं है। क्लियर? चलो तो ये क्वेश्चन जो है आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन करने हैं एंड जितने भी क्वेश्चन हैं इन सभी के आंसर ऐसे ही लिखना है। मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत आएगी। और प्लीज़ अगर कोई टॉपिक लगता है तो मैंने सारे आपका जो ये चैप्टर है जीवों में जनन, इसके एक एक टॉपिक पे वीडियो बनाई हुई है, प्लीज़ उनको जाकर देखो अगर कहीं भी दिक्कत है। कोई टेंशन की बात नहीं है, सब कुछ अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं जल्दी आपके नेक्स्ट लेक्चर में नए क्वेश्चंस के साथ, और तब तक के लिए bye bye and take care.